नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज हम डिस्कस करेंगे Payroll के Part 8 के बारे में। देखिए, Part 1 टू 7 हमने डिस्कस कर लिया है। अगर आप डायरेक्टली Part 8 देख रहे हैं तो मैं आप लोग को सजेस्ट करूँगी कि आप मेरे, अ, Payroll की जो सीरीज़ मैंने बनाई है फ्रॉम स्टार्टिंग 1 टू 7 तक आप देख लीजिए। फिर उसके बाद आप Part 8 देखिए। अदरवाइज़ क्या होगा कि अगर आप डायरेक्टली Part 8 या फिर आप बीच से देखना स्टार्ट करेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे एंड आपको समझ में नहीं आएगा। जो Payroll का टॉपिक है, ऑल ओवर टॉपिक को आप समझ नहीं पाएंगे और कंफ्यूज हो जाएंगे। और Payroll जो है वो अपने आप में एक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, लोग इसको कॉम्प्लिकेटेड समझते हैं बट ये कॉम्प्लिकेटेड है नहीं। तो आप स्टार्टिंग से देखिए, स्टार्टिंग से देखते जाएंगे तो छोटी-छोटी पॉइंट्स और छोटे-छोटे जो आपकी कन्फ्यूज़न है वो स्टार्टिंग से ही क्लियर होते जाएंगे। स्टार्टिंग से क्लियर हो जाएंगे तो आगे के कॉन्सेप्ट समझने में आपको ईजी होगा। जो भी मैं अभी तक बना चुकी हूँ एंड जो भी मैं इन फ्यूचर बनाने वाली हूँ सीरीज़, तो वो सारे सीरीज़ आपको समझ पाएंगे, आप उससे रिलेट कर पाएंगे। अगर आप जो पास्ट के मेरे 1 टू 7, अ, सीरीज़ को देख लेंगे तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। आप मेरे सीरीज़ को देखिए, Payroll Part 1 by Suman Education hub, इस टाइप से आप सर्च करेंगे तो आपको मेरे जो Payroll से रिलेटेड मैंने सीरीज़ बनाई है वो आपको मिल जाएगी। आपको सिर्फ सर्च करना है, मेरे चैनल को भी आप सर्च कर सकते हैं, Suman Education hub सर्च करके आप देख सकते हैं सारे वीडियोस को Payroll से रिलेटेड। या फिर आप Payroll Part 1 by Suman Education, Payroll Part 2 by Suman Education hub, आप इस तरीके से सर्च कर सकते हैं। जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं, Payroll Part 7 by Suman Education hub, इस टाइप से आप सर्च कर सकते हैं तो मेरी वीडियोस आपको मिल जाएंगी और आप सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं। तो चलिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं Payroll Part 8 के बारे में, जिसमें कि हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे आपको इनकम टैक्स की डिटेल को डिफाइन करना है, वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी, आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो क्या होता है कि आप कंफ्यूज जाएंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Payroll Part 8 के बारे में, जिसमें हम ये देखेंगे कि कैसे हमें इनकम टैक्स की डिटेल को डिफाइन करना है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी सारे ऑप्शंस को ओपन करके एंड प्रैक्टिकली। पहले हम थ्योरेटिकली समझेंगे एंड साथ के साथ मैं आपको प्रैक्टिकली करके Tally में बताऊंगी, सो that आप सारी चीज़ों से रिलेट कर पाएंगे स्टेप बाय स्टेप। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोग से, आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए। वीडियो के राइट हैंड साइड पे आप छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं, उसको प्रेस करके उसको हिट करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे इस जर्नी में मुझे आप लोग के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम Payroll Part 8 में इनकम टैक्स की डिटेल को डिफाइन करेंगे Tally में।
Payroll Part 1 में हमने देखा कैसे आपको एम्प्लॉयज़ ग्रुप एंड एम्प्लॉयज़ के लेजर क्रिएट करने हैं एंड Payroll Part 2 में हमने देखा यूनिट, अटेंडेंस एंड प्रोडक्शन से रिलेटेड लेजर क्रिएट करना। Payroll Part 3 में हमने अर्निंग फ्रॉम एम्प्लॉयज़ से रिलेटेड लेजर क्रिएट करना एंड Payroll Part 4 में एम्प्लॉयज़ डिडक्शन से रिलेटेड जो भी लेजर्स होते हैं उसको क्रिएट करना। एंड Payroll Part 5 में एम्प्लॉयज़ कंट्रीब्यूशन जो होता है, एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन होता है उससे रिलेटेड लेजर को क्रिएट करना देखा। एंड Payroll Part 6 में हमने देखा बोनस, ग्रेजुएटी एंड रिबर्समेंट से रिलेटेड लेजर। Payroll Part 7 में हमने देखा कैसे आपको सैलरी स्ट्रक्चर को डिफाइन करना है। एंड आज हम डिस्कस करेंगे Payroll Part 7। आज हम Part 8 डिस्कस करने वाले हैं जिसमें कि हम Income Tax Detail को डिफाइन करेंगे। ये देखिए यहाँ पे जितने भी ड्रॉप डाउन में आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं सारे पॉइंट्स हम डिस्कस करने वाले हैं। Pay heads configuration, declarations, override exemption value, override tax value, tax configuration and previous employees details. इन सारे पॉइंट्स को हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे हम Tally में से करेंगे ट्रीटमेंट इसका। गेटवे ऑफ Tally से आप Payroll इंफॉर्मेशन में आएंगे एंड देखिए यहाँ पे नीचे आपको Income Tax Detail का ऑप्शन शो होगा। इस पर आप एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे शो होंगे। Pay heads configuration, declaration, override exemption value, override tax value and tax configuration, previous employees detail. तो ये सारे पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो सबसे पहले पे हेड्स कॉन्फ़िगरेशन कर लेते हैं। जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे देखिए यहाँ पे सारे पे हेड्स ओपन हो जाएंगे। कुछ पे हेड्स आपको यहाँ पे बोल्ड में शो होंगे एंड कुछ पे हेड्स जो आपको इटैलिक फॉन्ट में शो होंगे। जो इटैलिक फॉन्ट में आपको शो हो रहे हैं उस पर एंटर प्रेस करके आपको उसका कॉन्फ़िगरेशन करना है। यहाँ से भी आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, सारे जितने भी आपको इटैलिक में शो होंगे सारे को एंटर प्रेस कर करके आप उसको कॉन्फ़िगर कर लीजिए, या फिर आप वहाँ से भी पे हेड्स जहाँ क्रिएट करते हैं पे हेड्स में जाइए, क्रिएट में एंड अल्टर में जाके देखिए बेसिक सैलरी वाला हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए set alter Income Tax Details का ऑप्शन शो हो रहा है। यहाँ से भी आप यस प्रेस करके कॉन्फ़िगर कर सकते हैं पे हेड्स को अपने, या फिर जैसे हम वहाँ पे गए थे वहाँ से भी आप कर सकते हैं। तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। एंड उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, देख लेते हैं। उसके बाद डिक्लेरेशंस देख लेते हैं। डिक्लेरेशंस पे जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए Income Tax डिक्लेरेशंस की सारी आपको यहाँ पे one by one list show होगी। तो सबसे पहले इसमें देखिए हाउस रेंट अलाउंसेस शो हो रहा है, तो इसको हम देखिए इसको डिक्लेयर कर लेते हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि हाउस रेंट अलाउंसेस कैसे कैलकुलेट करते हैं। As per Income Tax section 10 के अंडर में ये फॉल होता है। HRA calculation देख लेते हैं हम। Actual HRA components of salary, suppose कीजिए आपको एक्चुअल HRA कंपनी से 13,000 मिल रहा है, वो एक कैलकुलेशन कर सकते हैं। सेकेंड टाइप है actual rent paid of 10% basic salary. जो आप एक्चुअल रेंट 10,000 पे कर रहे हैं सपोज कीजिए, उससे आप माइनस क्या कर लेंगे 10% ऑफ बेसिक सैलरी। बेसिक सैलरी अगर आपकी 30,000 है तो उसका 10% निकाल लेंगे। सो इस टाइप से हमने 7,000 कैलकुलेट किया। उसके बाद देखिए थर्ड जो मेथड है 50% of basic salary if metro city. अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं, metro city means, uh, Delhi, Bangalore, Kolkata and Mumbai, इस टाइप के मेट्रो सिटी में रहते हैं तो 50% आपको 30,000 बेसिक सैलरी है तो उसका 15,000 HRA calculate कर लेना है। 40% of basic salary plus DA if non metro city. अगर आप नॉन मेट्रो सिटी में रहते हैं तो आपको 40% ऑफ बेसिक सैलरी लेना है और बेसिक सैलरी में आपको क्या प्लस करना है, डीए प्लस करना है, डियरनेस अलाउंसेस। तो देखिए इस टाइप से 3-4 मेथड है, आपको HRA से कैलकुलेट करना है। HRA आप वही क्लेम कर सकते हैं जिसकी अमाउंट सबसे कम होती है। यहाँ पे देखिए हमने 3 मेथड से निकाला HRA, जो आपको कंपनी बेसिक HRA देती है, एंड सेकंड देखिए एक्चुअल 10% ऑफ सैलरी, और उसके बाद देखिए 50% ऑफ बेसिक सैलरी। तो इन तीनों टाइप से जो सबसे कम HRA है वही आप क्लेम कर सकते हैं। तो इन तीनों में से देखिए 7,000 सबसे लेस है, which ever is less 7,000, यहाँ पे 7,000 पर मंथ आपको HRA क्लेम कर सकते हैं आप। तो देखिए इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाई है, आप जाके देख सकते हैं वीडियो को, how to calculate HRA by Suman Education hub, इस टाइप से आप सर्च करेंगे तो मेरी वीडियो आपको मिल जाएगी और आप वहाँ पे जाके डिटेल में देख सकते हैं। डिटेल में मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन किया है कि कैसे आपको HRA calculate करना है। तो चलिए हम इसको देख लेते हैं कि टैली में कैसे इसको हमें जो Income Tax Detail है उसको कैसे आपको डिफाइन करना है वो हम कर लेते हैं डिफाइन। अब चलिए गेटवे ऑफ टैली में HRA पे आपको एंटर प्रेस करना है। यहाँ पे देखिए एम्प्लॉयज़ के नेम वाइज भी कर सकते हैं एंड एम्प्लॉयज़ के ग्रुप वाइज भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम किसी एक पर्टिकुलर एम्प्लॉय का कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए एक एम्प्लॉय का नाम ले लेते हैं हम, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे उसका लेजर। अब देखिए आपको यहाँ पे शो होगा इस पर्टिकुलर एम्प्लॉय के लिए HRA हम यहाँ पे सेट करेंगे तो एम्प्लॉय का नेम आएगा, एम्प्लॉय का नंबर यहाँ पे शो होगा और इफेक्टिव फ्रॉम, तो आपको यहाँ पे वो डेट डालनी है जिस डेट से आप इफेक्टिव करना चाहते हैं। उसके बाद देखिए मंथली रेंट, सपोज़ कीजिए ये एम्प्लॉय डिक्लेयर करता है कि मैं 4,000 या फिर 5,000 पर मंथ जो है HRA देता हूँ, तो यहाँ पे आपको 4,000 अगर देता है तो 4,000 डिक्लेयर में आपको फिल करना है और प्रूफ के साथ देता है तो प्रूफ के साथ भी सेम अमाउंट आपको वहाँ पे फिल करनी है। प्लेस ऑफ रेसिडेंट, तो यहाँ पे देखिए मेट्रो एंड नॉन मेट्रो आ रहा है, तो एम्प्लॉय आपका जहाँ पे रहता है मेट्रो सिटी में रहता है, नॉन मेट्रो सिटी में रहता है, वो आप चूज़ कर लीजिए। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है नेम ऑफ लैंडलॉर्ड, यहाँ पे आप लैंडलॉर्ड का नेम टाइप कर लेंगे। उसके बाद देखिए पैन ऑफ लैंडलॉर्ड, तो यहाँ पे पैन नंबर लैंडलॉर्ड का आ जाएगा। फिर इस टाइप से आप सेव कर लीजिए। इस तरीके से आप किसी भी एम्प्लॉयज़ का कर सकते हैं HRA। सेकेंड हम देख लेते हैं, इस एम्प्लॉय का देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए एम्प्लॉयज़ नेम आएगा, एम्प्लॉय नंबर आएगा, इफेक्टिव डेट आपको चूज़ कर लेना है। एंड देखिए मंथली रेंट जो है यहाँ पे ये एम्प्लॉय जो है डिक्लेयर कर रही है कि मैं 5000 जो है रेंट पे करती हूँ और प्रूफ के साथ देंगी कि 5000 करती हैं। उसके बाद देखिए प्लेस ऑफ रेसिडेंस आपको चूज़ करना है, मेट्रो सिटी या फिर non metro city, and then landlord का नेम एंड उसका पैन नंबर आपको फिल आउट कर लेना है। नेक्स्ट देखिए लीव ट्रैवल असिस्टेंस, देखिए लीव ट्रैवल असिस्टेंस का जो एलिजिबिलिटी लिमिट होता है L T A by employer के थ्रू जो दिया जाता है L T A forty thousand का दिया जाता है। एलिजिबिलिटी एक्सपेंसेस थर्टी थाउजेंड का होता है। Tax exemption thirty thousand, balance ten thousand will be added in taxable salary. अगर आपका एम्प्लॉयर या फिर आपकी कंपनी आपको एल टी ए की सर्विस प्रोवाइड कराती है तो ये डिटेल आपको फिल आउट करनी है, अदरवाइज आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस। तो देखिए ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस पे आप जैसे क्लिक करेंगे एम्प्लॉय के नेम एंड ग्रुप आपको शो होंगे। तो यहाँ पे देखिए किसी एक एम्प्लॉय को हम चूज़ कर लेते हैं। एम्प्लॉय नेम, एम्प्लॉय नंबर आपको शो होगा, इफेक्टिव डेट आपको शो होगा, तो डेट आप फिल आउट कर लीजिए। एम्प्लॉय स्टेटस, तो यहाँ पे अदर्स एंड फिजिकल चैलेंज, तो दोनों में से जो आपको ऑप्शन चूज़ करना है वो ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे इसी टाइप से आपको जितने भी एम्प्लॉयज़ का करना है आप कर सकते हैं सेम वे से। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं children education allowances. Children education allowances क्या होते हैं उसको समझ लेते हैं। The government of India offers tax exemption of rupees hundred per child for a maximum of two children in a nuclear family for education purpose known as education children education allowances. India की गवर्नमेंट ने हंड्रेड रुपीज़ का एग्जम्पशन दिया है पर चाइल्ड के ऊपर एंड मैक्सिमम टू चिल्ड्रन के लिए यहाँ पे एग्जम्पशन दिया है एजुकेशन का। तो चलिए इसको हम टैली में देख लेते हैं कैसे आपको फिल आउट करना है। इस पर आप क्लिक कीजिए, एम्प्लॉयज़ नेम एंड ग्रुप आपको शो होगा। यहाँ पे आप ग्रुप वाइज भी कर सकते हैं, एम्प्लॉयज़ वाइज भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए एम्प्लॉयज़ का लेजर चूज़ करके इफेक्टिव फ्रॉम डेट आपको डाल देना है एंड नंबर ऑफ चिल्ड्रन में टू डाल दीजिए। इसी तरीके से एक और हम देख लेते हैं सेम वे से कि कैसे आपको करना है। एक और आप लेजर ओपन कर दीजिए किसी भी एम्प्लॉय का, उस पर देखिए आपको इफेक्टिव फ्रॉम यहाँ पे डेट डालना है एंड then यहाँ पे नंबर ऑफ चिल्ड्रन में आपको टू देना है क्योंकि टू चिल्ड्रन के लिए ये एग्जम्पशंस हैं। एंड नेक्स्ट देख लेते हैं चिल्ड्रन हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंसेस किसे कहते हैं। Children hostel expenditure allowances rupees three hundred is exempted per child for up to two children. This provision is also included in same section of the Income Tax Act and is called the hostel expenditure allowances. तो देखिए ये जो थ्री हंड्रेड रुपीज़ का आपको एग्जम्पशन मिलता है पर चाइल्ड के ऊपर and up to two children के ऊपर आपको मिलता है, और ये सेम सेक्शन में रखा गया है जिसमें कि आपको, अ, children education allowances same section में रखा गया है इस पर। तो इसको आपको सेट करने के लिए इस पर एंटर प्रेस करना है। इफेक्टिव फ्रॉम आप डाल देंगे date and number of children में आपको टू रखना है क्योंकि ये अप टू टू चिल्ड्रन तक ये एग्जम्पशन है थ्री हंड्रेड रुपीज़ का। इसी टाइप से आप जितने भी एम्प्लॉयज़ का करना चाहें सेट कर सकते हैं। इफेक्टिव डेट आपको डालना है एंड नंबर ऑफ चिल्ड्रन में आपको यहाँ पे टू रखना है क्योंकि टू के लिए ये एलिजिबल है।
अब देखिए उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इनकम डिक्लेयर्ड बाय एम्प्लॉय। तो यहाँ पे आपको टू ऑप्शंस मिलते हैं, single employee multiple components and multiple employee single components. तो दोनों में से, दोनों में से कोई भी ऑप्शन आप सेट कर सकते हैं। तो हम सिंगल वाला सेट करके देख लेते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे देखिए आपको यहाँ पे particular of income other than salaries आपको शो होगा। जो एम्प्लॉय की इनकम होती है अदर देन सैलरी वो हमें यहाँ पे सेट करनी है। तो यहाँ पे देखिए आपको दो तीन ऑप्शंस मिल जाएंगे। लिस्ट ऑफ अदर इनकम में यहाँ पे आपको शो होगा income from house property, income from other sources and interest on house loan. तो इसमें से देखिए आपके एम्प्लॉय की जिस भी सोर्स से इनकम होती है तो वो वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। सपोज़ कीजिए आपकी जो एम्प्लॉय की अदर इनकम होती है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, तो इस पर आपको क्लिक करना है, एंटर प्रेस करेंगे आप। जैसे इस पर एंटर प्रेस करेंगे आपको इफेक्टिव डेट आपको शो होगा। देखिए अब detail of income from house property, तो आपको यहाँ पे डिटेल फिल करनी है जो कि आपको हाउस प्रॉपर्टी से इनकम होती है। तो यहाँ पे देखिए रेंट रिसीव्ड और रिसीवेबल, जो भी आप रेंट रिसीव कर रहे हैं तो यहाँ पे डिक्लेयर, यहाँ पे आपको अमाउंट फिल करनी है जो आप डिक्लेयर जो भी आप रिसीव करते हैं। सपोज़ कीजिए टेन थाउजेंड का आप रिसीव करते हैं, विथ प्रूफ के साथ आपको करना है तो यहाँ पे आप प्रूफ में भी टेन थाउजेंड फिल आउट कर देंगे। एंड नेक्स्ट देखिए tax pay to local authorities, अगर आपने लोकल अथॉरिटीज़ को कुछ टैक्स पे किए हैं तो वो टैक्स अमाउंट आपको यहाँ पे फिल आउट कर लेना है। नेक्स्ट देखिए declaration at the rate thirty percent on A minus B, तो जो ए मीन्स आपने जो रिसीव किया है, बी मीन्स आपने जो लोकल अथॉरिटी को पे किया है वो माइनस करके थर्टी परसेंट इस पर ऑटोमेटिकली पिक कर लेता है। इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन पे अगर आपने कुछ, अ, किया है तो वो आपको यहाँ पे फिल आउट कर लेना है। तो वो देखिए जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे डिक्लेरेशन में आपको फिफ्टी नाइन हंड्रेड, प्रूफ में आपको fifty nine hundred and qualifying amount में आपको फिफ्टी नाइन हंड्रेड शो होगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन हम चूज़ कर लेते हैं, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से अगर आपको इनकम हो रहे हैं तो वो ऑप्शन चूज़ कर लेंगे। एंड यहाँ पे आपको इफेक्टिव फ्रॉम डेट डाल देना है। डिक्लेयर में आप वो अमाउंट डाल देंगे जो कि आपको इनकम फ्रॉम अदर सोर्स से हो रहा है। प्रूफ में भी आपको वही डालना है। एंड थर्ड देखिए इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन, अगर आपको कोई इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है हाउसिंग लोन से तो उसका भी आप यहाँ पे इफेक्टिव डेट डालेंगे डिक्लेरेशन में एंड प्रूफ में आपको अमाउंट फिल आउट करना है। इस टाइप से अगर आपके एम्प्लॉय की अदर इनकम सोर्स से इनकम हो रही है तो ये ऐसे आपको डेट यहाँ पे फिल आउट करनी है। आप सारे एम्प्लॉयज़ की कर सकते हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं। अभी हमने देखा सारा जो HRA का children education, children hostel expenditure, उसके बाद हमने इनकम डिक्लेयर बाय एम्प्लॉय किया। अब देखिए डिडक्शन देख लेते हैं। डिडक्शन अंदर इन्वेस्टमेंट में देखिए A T C, A T C C F, A T C C G, यहाँ पे भी आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। सिंगल एम्प्लॉयज़ Multiple components and multiple employee single components. तो आप दोनों टाइप से सेट कर सकते हैं। सिंगल को करके देख लेते हैं हम सेट। किसी भी एक एम्प्लॉय का आप आप देखेंगे आप पर्टिकुलर ऑफ इन्वेस्टमेंट में आपको दो लेजर ऑलरेडी यहाँ पे शो हो रहे हैं, जो कि आपका पीएफ का है और एनपीएस टीयर्स का इन्वेस्टमेंट है। वो दोनों ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होंगे जो कि एम्प्लॉय के सैलरी से डिडक्ट होते हैं। अब देखिए इसके बाद लिस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट आपको शो हो रही है। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट में से आपका एम्प्लॉय ने जो भी इन्वेस्टमेंट किया है, यहाँ पे राइट हैंड साइड पे आप सेक्शन दे सकते हैं, A T C C D, A T C, A T C और ए टी सी के अंडर में जो जो भी इस सेक्शन के अंडर में सारे लिस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट आते हैं यहाँ पे आपको शो हो रहा है। तो इसमें से जो जो इन्वेस्टमेंट आपके एम्प्लॉय ने किया है वो वो इन्वेस्टमेंट आपको यहाँ पे सेट करना है, चूज़ कर लेना है यहाँ पे लिस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट में से। तो सपोज़ कीजिए आपके एम्प्लॉय ने जो इन्वेस्टमेंट किया है ट्यूशन फ़ीस का अगर किया है तो आप यहीं पे इसमें देखेंगे ड्रॉप डाउन करते हुए आप नीचे आएंगे तो आपको ऑप्शन शो होगा ट्यूशन फ़ीस का, उस ऑप्शन को आप चूज़ कर लेंगे। एंड उसके बाद देखिए इफ़ेक्टिव फ्रॉम आपको शो होगा, तो किस डेट से ये इफ़ेक्टिव है वो डेट आप चूज़ कर लेंगे। एंड डिक्लेयर्ड एंड प्रूफ के अंदर में वो वाला अमाउंट आप फिल करेंगे जो आप ट्यूशन फीस में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ सपोज़ कीजिए आपके एम्प्लॉय ने टेन थाउजेंड इन्वेस्ट किया है ट्यूशन फीस में। उसके बाद देखिए एंटर प्रेस करने के बाद आपको नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट चूज़ करना है। सपोज़ कीजिए सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम में आपके एम्प्लॉय ने इन्वेस्ट किया है, डेट आप डाल दीजिए किस डेट में उन्होंने इन्वेस्ट किया है एंड अमाउंट यहाँ पे आपको फिल करना है twenty thousand, twenty five thousand जो भी उन्होंने इन्वेस्ट किया है वो अमाउंट यहाँ पे फिल कर लेंगे विथ प्रूफ के साथ। एंड उसके बाद देखिए नेक्स्ट आपको इसी तरीके से ड्रॉप डाउन में यहाँ पे सारे ऑप्शन शो होते जाएंगे, चूज़ करते जाना है आपके एम्प्लॉय की इन्वेस्टमेंट। यहाँ पे देखिए इंश्योरेंस प्रीमियम अगर उन्होंने ली है तो इफेक्टिव डेट डालना है एंड then यहाँ पे डिक्लेयर्ड एंड प्रूफ में वो अमाउंट डालना है जो उन्होंने, जितना अमाउंट उन्होंने इन्वेस्ट किया है, जितने अमाउंट का उन्होंने प्रीमियम लिया है इंश्योरेंस का। उसके बाद देखिए जितनी भी इन्वेस्टमेंट है वन बाय वन यहाँ पे आप चूज़ करते जाएंगे, जो कि आप सेक्शन के साथ देख सकते हैं। और उसके बाद देखिए अगर म्यूचुअल फंड में भी उन्होंने इन्वेस्ट किया है तो वो भी आप चूज़ कर सकते हैं। सारा यहाँ पे आपको वन बाय वन चूज़ करते जाना है इस तरीके से, जिससे मैंने अनिल के एम्प्लॉय, जो अनिल है उस नाम के एम्प्लॉय के अंडर में सेट किया है। आप किसी भी एम्प्लॉय के अंडर में जाके सेट कर सकते हैं। देखिए अदर डिडक्शन देख लेते हैं, जो अदर डिडक्शंस होते हैं A T C, A T D D, A T E के अंडर में जो फॉल होते हैं सिंगल एंड मल्टीपल दोनों टाइप में आपको मिलते हैं। तो सिंगल सेट करके देख लेते हैं। यहाँ पे आप एम्प्लॉय का नेम चूज़ कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे आपको लिस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट मिल जाती है। यहाँ पे राइट हैंड साइड पे आप सेक्शन देख सकते हैं, जो जो इन्वेस्टमेंट है किस किस सेक्शन के अंडर में फॉल होती हैं वो सारा विथ सेक्शन देख सकते हैं इन्वेस्टमेंट। तो आपके एम्प्लॉय ने जो भी जिस भी सेक्शन में जिस भी इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्ट किया है वो आपको चूज़ कर लेना है। सपोज़ कीजिए उन्होंने डोनेशन दिया है टेन थाउजेंड का या फिर फिफ्टीन थाउजेंड का, डेट के साथ आपको यहाँ पे फिल आउट कर लेना है। और उसके बाद देखिए नेक्स्ट हम यहाँ से लिस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट चूज़ कर लेंगे।
यहाँ पे देखिए नेक्स्ट जो है मेडिकल इंश्योरेंस उन्होंने लिया है, तो इफेक्टिव फ्रॉम आपको चूज़ करना है एंड उसके बाद डिक्लेयर्ड एंड प्रूफ के साथ आपको देना है कि, अ, पहले आप इंश्योर होंगे प्रूफ के साथ कि उन्होंने जो आपके एम्प्लॉय कह रहे हैं उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है उतना नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे प्रूफ वाला ऑप्शन हो रहा है, तो प्रूफ वाला ऑप्शन आपको विथ प्रूफ के साथ आपको यहाँ पे फिल आउट करते जाना है। उसके बाद देखिए जितने भी इन्वेस्टमेंट है वन बाय वन आप यहाँ पे चूज़ करते जाएंगे। अगर आपके एम्प्लॉय ने interest on saving bank account में कुछ इन्वेस्ट किया है तो वो भी आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने देखा कि सारे टाइप के हमने यहाँ पे देखी कि कैसे आपको इनकम टैक्स डिक्लेरेशंस को फिल आउट करना है। सबसे पहले हमने देखा कैसे HRA में करना है, लीव ट्रैवल असिस्टेंस में, ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस में, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस में एंड चिल्ड्रन हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंसेस में ये हमने सेट किया। And then income declared by employees, जो एम्प्लॉयज़ की इनकम होती है अदर सोर्सेज से उसको कैसे फिल आउट करना है वो हमने देखा। उसके बाद देखिए डिडक्शंस जो होते हैं जो कि अंडर सेक्शंस, अ, A T C, A T C C G में सारे, अ, सेक्शन के अंडर में जो डिडक्शंस मिलते हैं, अदर डिडक्शंस जो होते हैं वो सारे डिडक्शंस को हमने सेट किया। इस टाइप से हमने सारे डिडक्शंस को सेट किए। अ, इस टाइप से आप भी इनकम टैक्स की डिटेल को डिफाइन कर सकते हैं सारे एम्प्लॉयज़ के अंडर में। नेक्स्ट हम देख लेते हैं ओवरराइड एग्जम्पशन वैल्यू। तो देखिए ओवरराइड एग्जम्पशन वैल्यू क्या होती है उसको हम समझ लेते हैं। Override exemption value, you can use the override exemption value screen to override either the amount related to income or exemption. When you override income for any allowances, the voucher value is not considered for income tax computation. Instead, the value specified in the override screen is considered. तो देखिए ओवरराइड एग्जम्पशन वैल्यू वो होता है जैसे कि आप किसी भी एम्प्लॉय का जब आप लेजर क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे जो अलाउंसेस होते हैं उस पर आप फिल आउट करते हैं अमाउंट। तो आपको क्या करना है, जब ओवरराइड अगर आप करना चाहते हैं किसी भी एम्प्लॉयज़ के अलाउंसेस को, किसी भी अलाउंसेस, अ, अलाउंसेस को या फिर पे हेड को ओवरराइड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप जाके ओवरराइड कर सकते हैं। ओवरराइड एग्जम्पशन वैल्यू में जाके आप एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे देखिए किसी भी एम्प्लॉय का अगर आप अलाउंसेस को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। आप जब यहाँ पे चेंज करेंगे तो यही वाली जो है वैल्यू आपको इनकम टैक्स कंप्यूटेशन में मानी जाएगी, ना कि वो वाली मानी जाएगी जो आपने ऑलरेडी जब आप लेजर क्रिएट कर रहे थे और जब आपने वहाँ पे फिल आउट किया था उसको नहीं माना जाएगा। ओवरराइड एग्जम्पशन वैल्यू में जो आप चेंजेस करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं, इसीलिए इसको ओवरराइड एग्जम्पशन वैल्यू कहते हैं।
अब देखिए आप यहाँ पे इनकम टैक्स कंपोनेंट चूज़ कर सकते हैं, जिस भी कंपोनेंट को आप ओवरराइट करना चाहते हैं। तो सपोज़ कीजिए आपको डियरनेस अलाउंसेस वाला इनकम टैक्स कंपोनेंट को ओवरराइट करना है, तो वो लेजर आप यहाँ से चूज़ कर लेंगे। इफ़ेक्टिव फ्रॉम वो डेट आपको चेंज करना है जहाँ जिस डेट से आप इसको चेंज करना चाहते हैं। लेजर नेम में डियरनेस अलाउंसेस आएगा। ओवरराइट फॉर किसके लिए ओवरराइट करना है, इनकम के लिए, तो आप इनकम चूज़ कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, actual amount, income and exemption. तो यहाँ पे इनकम में आपको जो अमाउंट यहाँ पे आप फिल आउट करेंगे डियरनेस अलाउंसेस के लिए, यही आपको इनकम कंजम्पशन के लिए माना जाएगा। तो यहाँ पे 2000 आपने फिल कर दिया है, यही वाला आपका इनकम टैक्स कंपोनेंट्स के लिए माना जाएगा। नेक्स्ट है ओवरराइट टैक्स वैल्यू। तो यहाँ पे देखिए सेम है, यहीं पे आपको एंटर प्रेस करके effective from and effective to आप डेट चेंज कर लीजिए, जब कब से कब तक आपको चेंज करना है वो आप डेट चेंज कर लेंगे। एंड यहाँ पे आप टैक्स अमाउंट डालेंगे, वही टैक्स अमाउंट जो है आपकी मानी जाएगी टैक्स कंपोनेंट्स के लिए, इनकम टैक्स कंपोनेंट के लिए। तो इस टाइप से हमने यहाँ पे डिस्कस किया कि कैसे आपको इनकम टैक्स डिटेल डिफाइन करना है टैली में।